जहिन बंदे मात्रम सातियों नसा वर्दी का पिल्कुल आपका आर्मी का नोटिफिकेसन आ चुका है और आपको बहुत ही जदी फॉर्म फिलब कर लेना भी चेने के लिए आया है और आपको मैं सारी प्राइटेरिया आर्मी में कैसे परसंट पुछे जाएंगे क्या पुछे जाता हूं कि यूँगी नहीं मिलती राई को मंजिल दिल में जुनून सा जगाना पड़ता है पूछा चिलिया से कैसे बना हास्या ना बोली भरनी पड़ती है उलान बार बार दिर का देता उठाना पड़ता है जी हाँ दोस्तों जो चेनई का जो चेनई को ने जो आपको दिखा पाएं तो यहां से देखिएगा सबसे पहले इन्होंने लिखा है कि इन्वाइट्स ओनलाइन एप्लिकेशन फ्रोम अनमेरीड जहां रखड़ा एविवाइट पूरूसों के लिए आर्मीन एक बरती निकाली है मेल केंडिडेट ऑफ सेलेक्शन टैस्टे फोर अगनी वीर इंटेग फॉर ट्रियूटिंग यह दोजार थेपीश जोईस अंडर अगनीपत स्कीम ऑनलाइन एक्जाम डेट भी देदी ऑई ओनलाइन एक्जाम डेट भी देदी 17 अप्रेल 2023 को आपका एक्जाम भी होना है ओनलाइन एक्जाम होना है 17 अप्रेल को यानि बहुत ही कम टाइम आपके लिए बचा है और कमांडो की आकेडमी ने भी ओफ लाइन मिलख सिंग बेंच लाँच किया है उसमें भी आपकी जोईंग कर सकते हैं अब साथ में इन्होंने कुछ जान करिया यहां पर लिखी है और उसके बाद कहा कि प्लीज रीड और इसका च्छोटी च्छोटी बात को प्लीज तहान से पड़े ऐसका आर्मी वालों का मानना है अब देखिएगा इसमें फेज दो करती है आपके देखो फेज दो करती है ओनलाइन कंप्यूटर बेस्ट इटन एक्जामिनेशन यानि और दूसरा स्थैकेंड रिक्रिमेंटर यानि पहले पेपर के लिए करो उसके बाद में आगे पेज़नेशन पड़े करनी पड़ेगी यहां इनोंने लिखा है प्लस बेन चार्जेश अलग से होगा इसके बाद में इनोंने का आगे कि देख लेते हैं और यह आपको पोरा बड़ा है इनो ने बताये कि यह आपको एप्लाइब करने हैं और फिर इनोंने नीचे अपने जानकारी कोई खास नहीं दे रहे कि next page पे आप चलते हैं next page पे इन्होंने कहा कि eligibility यहाँ आप में योगित्ता क्या-क्या होनी चाहिए अगर इस forum को आपको apply करना है तो यहाँ से देखिएगा हम बिल्कुल detail से एक बात करते पे चलेंगे साड़े सतरा सा इन्होंने कहा है कि जो एज है वो साड़े सतरा से 21 साल वाले बंदे पूर लिया जाएगा और आर्मी जीडी के लिए बता रहा हूं और और अगनी वी जनरल ड्यूटी जनरल ड्यूटी मतलब जिसको आप जीडी एक सैनिक की ड्यूटी बोलते है अगर आपको ग्रेडिंग सिस्टम दे रखा है तो द्यार रखना उस समय भी आपको 33 परसेंट के साथ में ड्यूटी जिसको हम 33 परसेंट से 40 परसेंट बानते है कोई साथ ही सब्सेक्ट हो और आल एक्रीकेट्स टी तुग्रेड यानि सभी में ओरओल में देके को सिट्व ब्रेड आपको पास में मिलनी चाहिए ओवर 45 परसेंट इमें एक्रीकेड ड्यूटेट्स टाइवर अगर्णि इसी में ड्राइबर की पॉर्चन बढ़ना चाहत उसके बारे में जाए तो अगनी टेक्निकल के लिए आपको 10 प्लस 2 पहली बात तो आप 12 पास होने चाहिए और साथ में इस पुरम को टेक्निकल वाले को पहली लाइन में लिखाए कि जिनके फिजिक्स कैमेस्ट्री मैक्स राहे 12 गास में फिजिक्स वियान आपका भोती की वियान रसाइन वियान और गणी तरह है वही लेकिन 50% मार्क्स के साथ में उना चाहिए द्यान रखना पचास मार्क्स के साथ में अब यह बात देखेगा हम देखते हैं पिर इसने का कि अथ्वा में 10 फ्लस टू इंट्रमीडियर एक्जाम पास इंस अगला स्थें के सेम लाइन लिखी मेर्ट इंग्लिस फ्रोम एनी रिकोगनाइज इस्टेड बोर्ट सेंट्रल बोर्ट कोई दाभी अब तीसरा option आपको और दे दिया कि या तो दसवी पास 50% के साथ में और 40% इंग्लीज मैश साइंस विद टू यह टेक ट्रेनिंग फ्रोम आई ट्री यह और त्री यह डिप्लोमा इंप्लोमिंग इस्ट्रेम यानि यह अलग-अलग आपको दे रखें जो मैं आपको पीड कर रखें तो आप टेंथ पास भी टेक्निश्यम के लिए पाउम इप्लाई कर सकते हैं इसमें बहुत सारे क्राइटेरिया दे रखें आपको अलग लग जिसी इलेक्रिकल इंजिनीरिंग, इलेक्रोनिक्स, इंजिनियर मोड, आटो मोबाइल इंजिनीरिंग, किसी में भी अ अगर मैं सिंपल बातें आपको यहां से करूं तो आपको अगर 10th class एप्लाई करना है तो आपके पास में साथ में क्या की होई जोनी चाहिए, यह आई यह साथ में पढ़तें सब्जेक्स में आपको, 40 संब, 40 संब यानि math में, science में, math, science और और पिसरा English में, ठीक है, 10th class में आप डिटेंसे वीडियो देखेगा प्रतिक जानकरी में आपको दूआ है, अगरी यहीं कलत इस्टोर कीपर टेखने कल ओल ओम्स है, यानि साड़े 17 से 21, इसमें भी आपको 10 प्लस 2 चाहिए, intermediate exam pass इन extreme arts, यानि आप arts से 12 होनी चाहिए, या कोमर से, या science से, with 60% marks, यानि total 60% marks English में होने जरूरी है, English और Maths में, साथ में अगर आपने कोई अकाउंट टेंस जैसे, आपने कोमर से की है, साथ में bookkeeping in class class mandatory, या आपको यहां से होने, अगला अगनी भी टेंस्ट में, एक 10 प्लस 2 चाहिए, इसमें देखो कोई भी परसंटेज का requirement नहीं है, टेंस्ट में के चाहिए, अगला class 8 simple pass होना चाहिए, 9 percentage बट सुड होगी, score minimum 33% in each subject, यानी परतिक सब्जेक्ट में 33% तो होना नी चाहिए, परतिक सब्जेक्ट में कितना परसंट होना चाहिए, 33% तो होना नी चाहिए, बाकी इन्होंने 50% वाला criteria, अगनी वीर, 10th pass और add pass में हटा दिया है, add और 10th pass में, बाकी अगनी वीर कलग है ये, क्या ही ये कलग या इस्टोर कीपर के लिए है, ये किसी भी सब्जेक्ट का हो, जरूरी नहीं आपके लेकिन ध्यान अगला, math, math और English में 12th pass वाले ही, इसको हम एपलाई कर सकते हैं, कलग पोस के लिए, अगर आप 10th pass दे, तो आ एक बार खटा के देख लेते हैं, कि इनोंने क्या लिखा है, इन्टरनेट को भी नहीं चलेगी, यानि आप परहों तो भर सकते हैं, लेकिन तब तत आपका परिणाम भी आ जाना चाहिए, आप 10th में है, तो 10th में पास हो जाने चाहिए, 12th pass हो जाने चाहिए. तो यहां से आपको बता रखा है, तो यहां से आपको बता रखा है, तो यहां से आपकी सिगनेचर होनी चाहिए, ब्लोक एजुकेशन ओपीसर के दोनों में से एक ले, यानि उतको आपको verified करवा के लेकि जाना है, क्योंकि add class में कुछ के board है और कुछ के board नहीं है, इस कारण से यह बाता आपकी आपकी हांसे लिखी है. सावास, अगला देखिएगा, अगला आपको कहा है कि रिजन के इसाफ से, सावतान फ्लेंस में, अंदर प्रदेश, तमिलाडू और तेलंगाना में, अगनी वीर जुरी के लिए 116 cm, अगनी वीर टेकनिकल के लिए 115 cm, अगनी वीर कलर के लिए 116 cm, मिनिमम चैस 33 cm, वीद 5 सेंटीमेटर के फ्लाव के साथ में, अबको चाहिए, अच्छे से आपको सारी जानकारी जिसमें मिल लिए होगी, अगला देखिएगा, अगली प्रोसेश में देखिएगा, वेट आपका इसने दे रखा है, जिसकेए अकोडिंग आपका क्या होना चाहिए, वेट होना अगली बाते हैं क्या लिखी है इन्होंने, इन्होंने height के बारे में लिखा है, जो और मैं आपको आगे detail से बता दूँ आभी के लिए आपको इतने, अब यहां से लेखेगा, अब देखिएगा, son of servicemen और ex-servicemen, war video and video servicemen उनको क्या height में 2 cm की छूट मिलेगी, relaxer मिलेगा उनको physical में 2 cm की छूट मिलेगी, chest में 1 cm की, weight में 2 की लोगी, ठीक है, disforgemen है और national या state गा, उसको भी height में 2 cm, 3 cm और 5 cm की छूटे मिलेगी, अब या देखिएगा, अगला आपके सामने, अगला आपका, अब देखिएगा, bonus marks, इनको bonus marks मिलेगी, बहुत की अच्छी पोलीशीनों ने निकाली है, bonus marks के लिए लिए लिए, यानि एक sun को लिए, एक पुतर, यानि अगर कोई एक service में है, उसका एक ही पुतर है, तो एक पुतर को अगनीवीर जिडी में, big marks, total marks कितने, 200, 200 में से 20 marks मिलेंगे, इधर अगनीवीर color किया technical के लिए भी 20 marks, इधर अगनीवीर treatment के लिए भी 20 marks, sportsmen, sportsmen, अगर आपके पास में international level का है, अंतराज की level का है, तो 20 marks, 3-0 में मिलेंगे आपको 3-0 duty में, और अगर आपके पास में junior national level and senior medal position in event, have reached up to 18 position team event, जिसमें पद्रा-पद्रा marks आपको दे रखे हैं, represent college university, college university and inter university, उनमें भी 10 marks मिलेंगे आपको championship में, अगर आपने कहीं भाग लिया है तू, नेशनल लेवल इन खेलो इंडिया गेंस में भी अगर आपने कोई position प्राक्स किये तो दस्तसांद के आपको यहां से bonus मिल जाएगा paper में, साथ में, आपने कोई district level game भी खेला है, district level भी खेला है, कोई medal अगर आपके पास में, तो पात-पास-पास-पास मेडल के एड हो जाएगे आपके, साथ में state school team in events organization by all school India Games Federation and who won model, medal in individual event और up to six position of the team event पास-पास-पास मार्स उसके आपको मिल रहेंगे, इसके details से मैं आपको और हिंदी में एक वीडियो लेक्ट आओंगा, NCCA certificate, NCCA certificate के 5 मार्स है तीनों जूटी में, NCCB certificate के तीनों जूटी में 10 मार्स है, NCCC certificate 20 marks है आपकी GD में, 15 marks है कलत में और 15 marks है ट्रेट्स में, NCCC certificate participate in Republic Day, अगर आपने कहीं भी Republic Day प्रेट में भाग लिया तो उसमें GD में 25 marks, इसमें 20 marks कलत में और अगनी भी ट्रेट्समेंड में 20 marks, अगला आपको दे रहता है color day, O IT course, certificate issues and I, LIT and having higher level IT courses, certificate A, B और C level, यानि अगर आपके पास में इन से समझ भी कोई से लेबर, यह अगनी भी जो color या technical के लिए भी आपने कोई course कर रखा है, ऐसा इस criteria को पास करने वाला तो 15 marks आपको उसके मिल गाएंगे, अगर आपने 10th plus करके 2 साल का IT कर रखा तो आपको 20 marks मिलेंगे, 10th plus 2 या 3 ये का आपने डिप्लो मा कर रखा तो 30 marks आपको टेक्निकल में मिलेंगे, यानि अगर ए आर्मी ने क्या कर योग है उमिद्वारों कोई चुज़नने का विचला लिया है जालत तर। अगला देखिएगा, आपको अच्छे से समझ तो आई रहा होगा इनमें, कि अगला इनमें दे रखा 25 मार्क्स, मैजिमम बोनस मार्क देट कें बी गिवने 25 मार्क्स, इवन इपे केंडिडेट क्वालिफाइग और मौर देन बन टाइप बोनस मार्क्स, एक्सपर्ट, अगनी काम की बाते हैं सेलरी के सेलरी भी बहुत अच्छी कासी सेलरी आपकी यहां से दी घी गई है, देखिएगा सेलरी में आपको लिखा है कि परस्ते कि आपको 30 सेलर अब आपको टोटल आपको मिलेगा 5.2 लाग रुपे और यहां पर भी 5.2 लाग रुपे दोनों से आपको फट बिल जाएगा जब आप रिटार्मेंट होंगे दस-चार साल बाद में सेवा नीदी पेकेज के रूप में आपको 10 लाग रुपे दी जाएंगे चार साल बाद में अब नेक्स आपके सामने इस्किल सर्टिप्रिट के बारे में लिखा है रिट्रिमेंट ओनलाइन सी जबकि अभी तक इन्होंने सलेबस के बारे में कोई भी पॉइंटर नहीं दिया अब देखना एक्जाम में आपको फ्रिक्सिंग एट एंटिगेट चेकिंग एड़ मिट कार्ड न आधार कार्ड चेकिंग पॉइंट में ओटो एलोप्मेंट उप एक्जाम जोल अटेंडेंस और एक्जाम जोल गेट ये सारी प्रोसेज आपको वाण पर कोगी फेस के लिए आपको एक नटा दिया जाएगा अगर तो के टिगरी के इसाफ से MC क्यों आएंगे MC क्यों ना सकती करेक्टर्स सर्टिफिकेट रिलेस्न पर पास में साथ में स्पोर्स सर्टिफिकेट रिलीफ फाद SIM step by open source जिएäche पुलिस क्रेक्टर साथ में अभाए अब आपको पो हमक मास्ट गांजा जेग जेग बैन्स ID का हिए है 남कने 5-7 , आपको शार्ट मार्स मिलेंगे 10 8-9 मिलेंगे क्ला कुलफ में 9 मिलेंगे 40 here 33 मिलेंगे वैसे भी आपको अच्छे से इनका जान अच्वादर है आपको घ्र्डारे इंप्रेडर को g little शाइज से रिङए बात कोई ज्यादा यहां सिर्क बारे यहां से दे रखा आपको रिजल्ट ऑप रिटर्न एजामिनेशन नौ सेपरेट लेटर विल भी सेंट केंडिडेट रेस्पोंजबिलिटी केंडिडेट चेक रिजल्ट एंड रिपोर्ट ऑफिक्रिविंग ऑफिसन चेना ही में डोकुमेंट्स वरिफिकेशन होगा आपका औ अब आपको ओके सब्सक्राइब काहां से परवाएंगे उसका फॉर्मेट भी इसमें प्विडियम में दे दिया जो आपको कमाट्व किड्मी के टेलिग्राम ग्रूप में मिल जाएगी साथ में ये भी आपको अलगसे मिल गया रेस्पेक्ट पास्पूर्ट साइज फोटो यह आपको दिया इन्रॉल्मेंट और अग्निविर अंडर इसकिम के लिए 10 रुपे का उनके बारे में बोडी टेटू है लगातार को निसान है तो उसके लिए आपको इस्वाल सर्टिफिक्ट देना पड़ेगा तो आप सभी को जैहिंद आने वाला है बड़ा बंदाव य अभी तक उनका सरेवस जारी नहीं हो चुका है एक्जाम डेट भी आपकी जारी हो चुकी है तो तो आपको ज्यार रखना है बहुत ही गोटन चांसेद आप की सामने होगा क्यों योगी नहीं मिलती राही को मंजिल दिल में जुनल सा जगाना पड़ता है पूछा चिरिया स पर बहुत कम पे सो में आपको पूर्स मिल जाएगा ओफ-लाइन पूर्स जिसका नाम है मिल खास इंग बेच में अगर आप जोई नहीं होते हो तो पैंटीस जार उपे तीन मत्की आपके लगे जिसमें आपको फिजिकल प्लस रिटर्न, खाना, रेना, सारी आवाज की कुछ ना देते जाएगे तो सभी को जैने देवाट